Praise you jesus. परमेश्वर की धन्यवाद। आज सुबह के समय फिर एक बार परमेश्वर के साथ मिलकर, अ, स-, परमेश्वर के साथ संगति मनाने के लिए एक अच्छा अवसर परमेश्वर हमारे जीवन में खोला, इसलिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। पिछले दिनों में परमेश्वर की कृपा से हमें चलवा कर आज भी हमें जीवित, जीवित बनाकर रखा, इसलिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ। हम पीछे, पिछले दिनों में से परमेश्वर के वचन से ध्यान कर रहे थे कलीसिया के बारे में और कलीसिया के सदस्यों के नामीकरण के बारे में हम लोग पढ़ाई कर रहे थे। तो मैं बोल रहा था कलीसिया के सदस्यों का नामीकरण चार रीति से मैंने बताया था। एक विश्वासी, दूसरा चेले, तीसरे भक्त नहीं तो पवित्र लोग, चौथे भाइयों। ये चार नामीकरण नाम के हिसाब से कलीसियाओं के सदस्यों को बुलाया जाता है। तो आज भी हम लोग देखेंगे भाइयों के बारे में बाइबल क्या-क्या कहती है। पिछले दिन हम लोग देख रहे थे भाइयों के बारे में, अ, कलीसिया में कैसी बताई गई है, भाइयों की क्या चिन्ह है, भाइयाँ कैसे रहना चाहिए, उस चीज़ के बारे में हम लोग देख रहे थे। आज देखेंगे मत्ती लिखित सुसमाचार पांचवा अध्याय उसकी 47, the book of Matthew chapter 5 verse 47। Praise Lord. तो मैं आज भाइयों के बारे में बोलता हूँ। जो आज की जो ये सब्जेक्ट है, माने देश में रहने वाले लोग आपस में भाइयों के नामीकरण से बुलाते हैं। तो इधर लिखने वाले अनुभव में म-, मत्ती लिखित सुसमाचार उसकी पांचवा अध्याय उसके पा-, 47 में बताया गया, अगर भाइयों ही आपस में मिलते वक्त नमस्कार बोलते हैं, नहीं तो ग्रीटिंग्स देते हैं, तो उसमें क्या फायदा है? वो तो अन्य जाति लोग भी क्या करते हैं, करते हैं। नहीं तो जिसे हम ज़्यादा पसंद करते हैं उसे हम हरदम क्या कर देंगे, हाय हेलो हेलो बाय बोलते हैं। मगर जिसे हम पसंद ही नहीं करते, माने जिससे हमारा कोई रिश्ता है ही नहीं, उनको कोई भी बोलने का कोशिश नहीं करता। मगर बाइबल कहती है क्या जानते हो ना, सबको एक समान क्या करो, आदर करो। वही है भाईचारा। भाईचारा कैसे दिखा सकते हैं? दूसरों को आदर करके, दूसरों को क्या करके, हैं, दूसरों, एक बार 47 फिर से पढ़ के देखते हैं। अगर तुम अपने भाइयों को ही नमस्कार करते हो तो उससे बड़ा क्या का, बड़ा काम क्या करते हो? उसके बाद क्या अन्य जाति भी ऐसे ही नहीं करते? फिर हाँ हाँ, hello, be perfect as your father is in heaven who is perfect. तुम सिद्ध बनो ताकि परमेश्वर, परमेश्वर जैसे सिद्ध हैं वैसे ही तुम्हें भी क्या करना चाहिए, सिद्ध बनना चाहिए। इसलिए यहाँ बताए गए अनुभव में देख सकते हैं, देश में जीवन यापन करने वाले लोगों को भी हमें क्या करना चाहिए, ग्रीटिंग्स देना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए, नमस्कार बोलना चाहिए, गुड मॉर्निंग, हाय हेलो बोलना चाहिए। क्यों? वो ऐसा एक एटीट्यूड है कि हम उनसे भी, अ, क्या संबंधित हैं, नहीं तो वो हमारे भी ने, ने, आ-, आजू बाजू में रहने वाले हैं, हमसे उनको प्रेम संपर्क है, बताने वाली एक अनुभव है। हेलो, परमेश्वर हमें कलीसिया के अंदर सौभाग्य दिए, इतना ही नहीं कि कलीसिया के लोगों को ही प्रेज लॉर्ड हालेलुया, आ, हाथ मिलाना, ये आलिंगन करना, यही नहीं। नो, वो एटीट्यूड कलीसिया के अंदर नहीं, कलीसिया, कलीसिया के बाहर भी दूसरे लोगों से मिलते वक्त भी हमें अपना एटीट्यूड दिखाना चाहिए। कैसे? ग्रीटिंग्स देते, हाय हेलो बोलना जरूरी है। ये चीज हम किससे सीख सकते हैं? विदेशियों से सीख सकते हैं। विदेशियों का एक अच्छा परंपरा है, क्या जानते हो ना, जिसे भी मिलते हैं वो हाय हेलो बोलते हैं। जो भी कुछ अच्छा करता है, जो भी कुछ करता है तो उसको thank you बोलते हैं। क्यों? दूसरे पसंद माने the opposite person को खातिरदारी करने वाला एक हिस्सा है। इसलिए यीशु मसीह भी यहाँ पे सिखा रहे क्या, स्टार्ट ग्रीटिंग पीपल। लोगों को आदर करना सीखो, लोगों को नमस्ते बोलना सीखो, लोगों को धन्यवाद बोलना सीखो। वो एक एटीट्यूड है ताकि हमारा हृदय भाईचारा के लिए खुल रहा है। It is a declaration showing that we are opening our heart to the other person, receiving him, receiving him as a brother. दूसरों को अपने भाई के हिस्से से, भाई के तरीके से क्या करते हैं हम लोग, अंगीकार करने वाले पद प्रयोग है हेलो, हाय, गुड मॉर्निंग। इसलिए हमें मालूम करनी चाहिए देश के लोग अपने फायदे के लिए, अगर बैंक में जाओ, बैंक में कस्टमर को क्यों हाय हेलो बोलते हैं? क्योंकि वो बैंक वाला चाहता है कि कस्टमर को क्या करे, सेटिस्फाई करे। हाँ या ना? किसी भी, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में देखो, नहीं तो किसी भी कंपनियां में देखो, वो लोग क्या करते हैं, अपने कस्टमर को कैसे देखते हैं, गेस्ट के समान, भगवान के समान देखते हैं। इसलिए ना बहुत सारे दुकानों में लिखा है जो कोई भी कस्टमर आता है वो भगवान के समान है। क्यों? क्योंकि उनका चिंताधारा यह है कि वो व्यक्ति कुछ पैसा देगा, वही पैसा से वो व्यक्ति क्या करेगा, जीवन यापन करेगा। मगर बिब्लिकल सिस्टम ऐसा है ही नहीं। सभी लोगों को अपने भाई के समान क्या करो, ओपन करके रिसीव करो, receive everyone as your brother. इसलिए आज सुबह के समय पवित्र आत्मा हमें याद दिला रही है कि हमें भी आत्मिक व्यक्ति बनने पर हम कलीसिया के योग्यदान पाए हुए हैं, हमें कलीसिया का मेंबर्स करके परमेश्वर रखे हुए हैं। क्यों? ताकि हमारे देश के आजू-बाजू के लोगों को भी हमें क्या करना है, ग्रीट करना है, सैल्यूटेशन देना है, ग्रीटिंग्स देना है, हाय हेलो गुड मॉर्निंग नमस्ते।
प्रेज द लॉर्ड, मारानाथा, शालोम बोलना जरूरी है। इसीलिए विश्वासी विश्वासी जब मिलते हैं क्या बोलते हैं? प्रेज लॉर्ड बोलते हैं। यहूदी यहूदी मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? शलोम बोलते हैं। शलोम का अर्थ क्या है? पीस, शांति। जब दो भाइयां मिलते हैं शालोम। इसीलिए ना मार्था मरियम, सॉरी मार्था और एलिजाबेथ दोनों मिलते वक्त वो लोग क्या क्या ग्रीटिंग्स दिए। क्यों? क्योंकि वो एक हिस्सा है दिखाने के लिए कि हम भाईचारे में हैं, हम एक परिवार के हैं, हम मनुष्य हैं, हमारे अंदर मानवता है, हम ले-, हमें क्या है, हम देश के लोग हैं, हमारे अंदर देश प्रेम का जागरण क्या है, है बोलकर दिखाने वाली किस्सा है। हमारे मुंह से निकलने वाली सैल्यूटेशन नहीं तो ग्रीटिंग्स। हेलो, मुस्लिम्स मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? मुस्लिम मुस्लिम ब्रदर मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? सलाम अलैकुम। पंजाबी पंजाबी मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? सत श्री अकाल। हिंदू हिंदू मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? नमस्ते। विश्वासी विश्वासी मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? प्रेज लॉर्ड। यहूदी यहूदी मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? शलोम। एक कंपनी के एक कंपनी का मैनेजर और एक कंपनी का कस्टमर मिलते हैं तो क्या बोलते हैं? हाय, हेलो, गुड मॉर्निंग। क्यों? वो अपने फायदे के लिए कर रहे हैं, मगर बाइबल कहती है ये चीजें फायदे के लिए नहीं, ये चीजें इसके लिए की ताकि हम भाइयां हैं, हम मानव हैं, हम एक परमेश्वर के संतान हैं, हमारे अंदर एक ही खून चल रहा है, हमारे अंदर एक ही शरीर है, हम एक ही श्वास ले रहे हैं, हम एक ही तरीके से बारिश पा रहे हैं, हम एक ही सूरज के नीचे जी रहे हैं, हम एक ही सदा रहने वाले मनुष्य हैं। उस चीज के वर्णन यीशु मसीह अच्छी तरीके से बोल रहे हैं। इसीलिए यहाँ पे बताया गया अनुभव में देशवासियां आपस में क्या करना चाहिए? ग्रीटिंग्स देना जरूरी है। If you are a Christian, if you believe Jesus, अगर तुम यीशु मसीह को विश्वास करते हो, you have to do it. यीशु मसीह तुम्हें सिखाने वाली एक एटीट्यूड है। Praise Lord. हमें कुछ चीजें अन्य, अ, क्या, अ, देशवासियों से सीखना जरूरी है। इसीलिए यीशु मसीह उस चीज को व्यक्त रीति से बोल रहे हैं। तुम अपने भा-, पसंद करने वाले भाइयों को नमस्ते हाय बाय बोलोगे, अरे अपने दुश्मनों को भी हाय बाय बोलो। ऐसे करने पर तुम उसको क्या कर सकते हो? उसके अंदर की जो भी, अ, क्रोधता तुम्हारे ऊपर है, जो भी वैरिता तुम्हारे विरुद्ध है, वो चीजों में वो क्या कर सकता है? अपने दिल को वो क्या कर सकता है? ठंडक पहुंचा सकता है तेरी वो शब्द। हेलो, केरल में हुआ एक, एक, एक घटना। एक pastor जी का बेटा, उसके पापा ने उसको क्या किया, म-, अ, दुकान से कुछ खरीदारी करने के लिए भेजा।
खरीदारी करने के लिए भेजते वक्त ये बेटा क्या किया, खरीदारी करने के लिए जाते वक्त वो, वो एरिया के कलेक्टर साहब से वो मिला। वो चल के जा रहे थे, ये भी वो चल गए, तो इसको पता चल गया वो कलेक्टर है, तो इसने क्या बोला, हाय बोले, नहीं तो नमस्ते बोला। तुरंत वो कलेक्टर ने पूछा तुम किसके बेटे हो, तो वो बोला मेरा, मेरा पापा pastor है। ठीक है एक काम कर लेना, कल तेरे पापा को 9 बजे ऑफिस में आने के लिए बोल देना। तुरंत ये घर गया, पापा से बोला पापा पापा मैं कलेक्टर, कलेक्टर साहब से मिला, मैं हाय बोला। तो कलेक्टर साहब ने बोला कि आप एक काम कीजिए, आपके पापा को कल सुबह 9 बजे आने के लिए बोले। ये पापा टेंशन हो गया, क्या हो गया, कलेक्टर क्यों बुला रहे। ये सुबह pastor जी क्या किया, सुबह 9 बजे उठकर कलेक्टर के ऑफिस गए, दफ्तर गए, जाके बैठे। कलेक्टर जी आए, पूछे कौन है आप? हाँ बोले मैं pastor जी हूँ। हाँ ठीक है, कल आप, आप ही के बच्चे से मैंने मिला था, क्या सीखा वो अपने बेटे को दिखाया है, वाह बहुत अच्छा लगा। कोई हमें खातिरदारी नहीं करता, मगर वो व्यक्ति मुझे अच्छी तरीके से ग्रीटिंग्स दिया। आप कौन है, क्या करते हैं, ऐसे पूछ पूछ के पूछ पूछ के pastor जी क्या करना शुरू किए, सुसमाचार बोलना शुरू किए। उसके द्वारा क्या हुआ जानते ना, वो कलेक्टर साहब परमेश्वर को जानने वाली अनुभव, अनुभव है, वो बेटा एक नमस्ते के द्वारा खोल सका। ये चाहिए हमारे कलीसिया में। परमेश्वर हमें कलीसिया के सदस्य को भाइयों क्यों बुला के रखा, ताकि कलीसिया के अंदर हम भाई भाई बन के आलिंगन करके मिलके खाना खाने के लिए नहीं। It should be a method representing Christ. हमारा भाईचारा क्या करना चाहिए, बाहरी दुनिया को भी दिखाना जरूरी है। क्यों? हमारे अंदर जीवित परमेश्वर है, जिंदा है, मरा नहीं। वो परमेश्वर तुम्हें भी प्रेम कर रहा है, मेरे आजू बाजू वालों को भी प्रेम कर रहा है। उस चीज को क्या करना चाहिए, हमारे सैल्यूटेशन से, हमारे ग्रीटिंग्स में दिखाई देना जरूरी है। वो चीज परमेश्वर नियुक्त रीति से बताते हैं। हमारा कलीसिया ऐसा अडप्ट, अडप्ट, ऐसा अडेप्टेशन सीख गया कि कलीसिया के अंदर ही आकर प्रेज लॉर्ड बोल गए। आजकल के जमाने में कोरोना है तो प्रेज लॉर्ड भी नहीं। Hello, we have to show greetings. हमें दूसरों को, कलीसिया वालों को भी क्या करना चाहिए, ग्रीटिंग्स देना जरूरी है। It's a system which Bible teaches us. ये एक बाइबल की सिस्टम है। कलीसिया के पादरी साहब पादरी साहब मिलते वक्त प्रेज लॉर्ड बोलते हैं, विश्वासी विश्वासी मतलब मिलते वक्त प्रेज लॉर्ड बोलते हैं, वचन सुनते वक्त हम लोग धन्यवाद अर्पण करते हैं। क्यों? It's an attitude showing we are one in Christ. वो ऐसी एक चिंताधारा है कि हम परमेश्वर के निकट एक हैं। इसीलिए कलीसिया के अंदर आने से मुंह ताला बंद कर कर बैठना नहीं, परमेश्वर को आराधना करते वक्त मुंह बंद करके बैठना नहीं। स्टार्ट प्रेजिंग गॉड, परमेश्वर की महिमा करना शुरू करो। क्यों? महिमा जब करते हैं तो उसका वर्णन क्या करते हैं जानते हैं ना, हम परमेश्वर के निकट एक हैं, उस चीज की वर्णना है हमारे मुंह से निकलने वाली स्तुतियां। church में जा, जाते वक्त मुंह ताला मत बनना, मुंह की ताला खोलना, परमेश्वर की महिमा करना। महिमा करने पर क्या हो सकती है जानते हो ना, बहुत सारे शैतानिक शक्तियों का जो विरोधता है वो टूट सकती है।
वो दो, इसीलिए ना यरीहो के सामने परमेश्वर क्या किए, अपने लोगों को बोला क्या जानते ना, सात दिन तक इसके चारों ओर क्या करना शुरू करो, घूमो और परमेश्वर की महिमा करना शुरू करो। Start giving greetings to God, परमेश्वर की प्रेज करना शुरू करो, परमेश्वर की महिमा करना शुरू करो। क्या हुआ, जो राज्य वो इसराइलियों को आगे बढ़ने के लिए नहीं दे रहा था, जो देश उनको ब्लॉकिंग के हिसाब से बंद करके रख दिया था, जो दे-, देश उनको आगे जाने की अनुमति नहीं दी, उस देश को ये लोग क्या किए, अब मुंह के शब्द के द्वारा, मुंह से निकलने वाली ग्रीटिंग्स के द्वारा क्या किए, उस जमीन, उस पूरी ऊंची इमारत को क्या कर दिए, पूरी तरीके से इमोशनेशन कर दिया। हेलो, जिस जगह में थी उसी जगह में दफना दिया। कुछ समझ रहे हो? Are you understanding something? If you are doing it for the Lord, अगर तुम परमेश्वर के लिए कुछ ना कुछ करते हो, तुम स्तुति करते हो, तुम सैल्यूटेशन देते हो, ग्रीटिंग्स देते हो, you are doing something great. तुम कुछ जब बहुत ग-, गहरी चीज कर रहे हो। क्या कर रहे हो जानते हो ना? शैतानिक जो ब-, विरोधता जो तुम्हारे सामने खड़ा है, जो चीज तुम्हें शैतानिक रीति से बंद करके रखा है, उन हिस्साओं को तुम क्या कर सकते हो, कुचल तोड़ जा रहे हो, ताकि तुम क्या कर रहे हो, तुम क्या कर सकते हो, परमेश्वर की शक्ति सामर्थ्य से उससे आगे जाने के लिए। इसलिए लोगों को आदर करना, लोगों को ग्रीटिंग्स देना, लोगों को हाय बाय बोलना, तेरे थे it's not a thing that, वो ऐसा एक चीज नहीं है कि तेरे, तेरे को उनके सामने, अ, क्या बोलते हैं, सर को नीचे करने वाला एक एटीट्यूड नहीं है। It is not a thing that, that's, that, uh, that's what not making you to be shameful. वो तुम्हें घिनौनी बनाने के लिए नहीं, उसके द्वारा तुम्हारे भी दोनों के बीच में जो वैर्यता है, जो गुस्सापन है, जो एनिमिटी है, वो एनिमिटी वो एक वचन के द्वारा क्या कर सकता है, मधुरमय के रीति से बदल सकता है। वो तुम्हारे लिए अवसर बन सकता है तुम्हें परमेश्वर के बारे में बोलने के लिए। हेलो, यह है भाईचारा। भाईचारा अपने देश में भी दिखाना जरूरी है, खाली कलीसिया में नहीं। कलीसिया में खाली दिखाना वो क्या है, हिपोक्रेसी है, एक्टिंग है, perfect acting. Don't act like a fool. निर्बुद्धि व्यक्ति के समान एक्टिंग मत करो। बी रियल मैन, सच्चा व्यक्ति बनो, लोगों को आदर करो, स्टार्ट रेस्पेक्टिंग पीपल। बुजुर्ग हो, बुजुर्ग हो, तुमसे छोटे हो, स्टार्ट रेस्पेक्टिंग देम।
Praise the Lord. इसलिए परमेश्वर व्यक्ति रीति से पांचवा अध्याय उसकी 47 में बताते हैं, बी परफेक्ट, सिद्ध बनो जैसे परमेश्वर सिद्ध है। Praise Lord. वो है भाईचारा। कलीसिया के अंदर आकर डांस मारना नहीं, कलीसिया के अंदर आकर ताली मारना नहीं। Show what you learn in the church. जो कुछ तुम कलीसिया के अंदर सीखे वो बाहर दुनिया को भी दिखाओ। Show it to the world, show it to the world, there is a living God inside me. एक जीवित परमेश्वर मेरे अंदर है। वो जीवित परमेश्वर कैसे शैतानिक शक्तियों को भी तोड़ निचोड़ डाल सकता है। वही ना यरीहो को तोड़ के परमेश्वर दिखाया चीज। इसलिए बाइबल कहता है इसराइलियों का प्रप-, परमेश्वर स्तुति के ऊपर विराजमान है। A God who is residing on the praise. हम क्यों स्तुति करते हैं? Because हमारे मुंह से निकलने वाली वो स्तुति की शब्द, हमारे मुंह से निकलने वाली वो ग्रीटिंग्स, हमारे मुंह से निकलने वाली वो सैल्यूटेशन, it can make wonders. वो अद्भुत काम कर सकता है। बी ए रियल ब्रदर, एक सच्चा भाई बनो। कलीसिया का नामीकरण इसलिए भाई बोलकर बताया गया है। वो केवल कंट्री, कंट्री लोगों को ही नहीं, अपने भाइयों को ही नहीं, अपने दुश्मनों को भी दिखाओ। Show it to your enemy. Hello, यीशु मसीह को देखो, जो चेला यीशु मसीह को 30 चांदी के सिक्कों के लिए बेच दिया, उसे मिलते वक्त यीशु ने उसे क्या कहा? फ्रेंड। हेलो, क्या रेस्पेक्ट दे रहे हैं यीशु मसीह। Praise Lord. वो है भाईचारा। फिर देखते हैं प्रेरितों का किताब तीसरा अध्याय उसका 22वां वचन, Acts, the book of Acts chapter 3 verse 22। Yes, देखो ये कौन बोल रहा है? ये पतरस की प्रचार है। कहा? तीसरे अध्याय में देख सकते हैं, एक लंगड़ा व्यक्ति को वो लोग क्या किए? चंगा किए। उसके द्वारा उस देश में क्या हो गया? हल्ला मच गया। क्यों? एक लंगड़ा व्यक्ति चंगाई पाने पर क्यों देश वाले हल्ला मचाना? कारण क्या है? What's the reason?
कोई कुछ बोला नहीं। क्या रीजन है? देश वाले क्यों हल्ला मचाने की जरूरत? अच्छा तो हुआ ना कि जो नहीं चल पाता था, जिसकी टांगे काम नहीं कर रही थी, वो चंगा हो गया, चलना शुरू कर दिया, दौड़ना शुरू किया। What is that making the world insecure? क्या ऐसी चीज है कि वो लोगों को वो इनसिक्योर बनाने का? क्यों? कुछ बोले नहीं। कुछ रिलेशन है क्या दे गांव वालों से कुछ रिलेशन है क्या इसको? है ना? है। ये कौन था? भिखारी था। इसका काम क्या था? भीख मांगना। कहां बैठ के भीख मांग रहा है? मंदिर में। तो इसे क्या करते थे? सुबह के समय उठा के लेके आते थे, शाम को उठा के घर ले जाते थे। क्यों कोई उठा के लेके जा रहा है? पैसा, पैसा। हाँ हाँ <laughs> यहां सोचना है, यहां पे हमको सोचना है, नहीं तो मैं बोलने वाला ठीक सही है कि नहीं एक बार देखे देखो। दूसरी वचन तीन का दो, प्रेरितों का किताब तीन का दो। देखा ना? हाँ, तो वो एक कंपनी बना, एक, एक ऑर्गेनाइजेशन था। क्या ऑर्गेनाइजेशन? हाँ, भिखारियों का ऑर्गेनाइजेशन। हेलो, क्या ऑर्गेनाइजेशन? Association of beggars. उसके मेरे को लगता है ये प्रेसिडेंट होगा, आई थिंक सो। इसलिए ना लोग उसको उठा के लेके रखते थे। Are you there? हाँ या ना? किसी लोग यहां पे बोलना है। Bible is strict against beggary. भिखारी भीख मांगने का हिस्से में बाइबल पूरी तरीके से अगेंस्ट है। इसलिए वो एक बिजनेस था वहां के। वो, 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 वो मंदिर का नाम क्या है? सुंदर, सुंदर, ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल जगह, जगह में कौन आएंगे? ब्यूटीफुल लोग ही आएंगे, पैसे वाले ही आएंगे। तो वो मंदिर में क्या करते थे लोग? पैसे वाले ही आते थे। तो पैसे वाले आते जाते वक्त वो लोग क्या करते हैं? church के सामने ही इसको बिठा दिए है। और ये क्या है? बेगर्स एसोसिएशन का प्रेसिडेंट है, इसलिए ना इसको उठा के लेकर रखते थे, उठा के ले जाते थे।
उठाएँगे, पैसा नहीं है तो तेरे को कोई उठाएगा नहीं। तो सोच लेना चाहिए ये भिखारी होने पर भी लोग इसे क्यों उठा रहे। तो इसका अर्थ यह है कि इसके द्वारा बहुत कुछ लाभ मिलता था, फायदे मिलते थे। समझ रहे हो? समझ रहे हो? फायदा मिलता था, इसीलिए इसको क्या करते थे, उठाते थे, रखते थे। तो ये चंगा जब हो गया, क्या हो गया? हाँ, काम धंधा बंद हो गया। दूसरों को क्या हो गया? पैसा, हाँ, कंपनी, कंपनी डूब गया। तो ये इसके इस, इस ये चंगाई तुरंत पाते ही ये क्या करना चाहिए? नाचना गाना, परमेश्वर की महिमा करना। और इतना दिन तक कहाँ पे खड़ा था, कहाँ पे बैठा था? मंदिर के बाहर। इसको अवसर मिला मंदिर के अंदर जाकर परमेश्वर की महिमा आराधना करने के लिए। उसके बाद उसने क्या किया? मन परिवर्तन के साथ परमेश्वर की महिमा करना शुरू किया। He stopped his old attitude. Hello, फिर से वो बेगिंग करने के लिए नहीं गया, भीख मांगने के लिए नहीं गया। गया क्या? नहीं गया। इसीलिए ना देशवासी लोग क्या हो गए, विरुद्ध बन गए। इसीलिए पतरस और यूहन्ना उनको मिलते ही क्या पूछे, हमारे पास चांदी या सोना नहीं है। बोले कि नहीं? क्यों सोना या चांदी नहीं है बोले? कुछ पाने के लिए नहीं। उस टेंपल में जो कोई भी जाता था सब कोई सोना चांदी देते थे, उनका कॉइन चांदी था। और वो लोग जो भेंट चढ़ाते थे वो सोने के थे, सोने के जैसे थे, दामदायक। इसलिए सोना चांदी हमारे पास नहीं है। क्या है हमारे पास? We have jesus the Nazareth. हमारे हाथ में यीशु नासरत के हैं, वो एक ही है, उसको मैं दे सकता हूं। I give it to you. दे दिए, हाथ दिए, उठा दिए, उठ गया, चल गया। क्या हुआ? एक ऑर्गेनाइजेशन पूरी बेगरी, बेगरी एसोसिएशन का ऑर्गेनाइजेशन टूट गया। प्रेसिडेंट उधारी पा गया तो क्या होगा? हाँ, तो सोच लो कि ये कितना कमाता होगा। बॉम्बे में एक बेगर है, बॉम्बे में एक भिखारी है, उसको जुहू बीच में फ्लैट है, विश्वास कर सकते हो?
उसका बैंक अकाउंट सुनते वाट लग जाएगी लोगों की। आंध्रा में एक औरत है, नेल्लूर में एक औरत है, वाह, जीवन पैसा क्या है? भीख, भीख, भीख मांगना। मगर फ्लैट गाड़ी उतना सब होने से भी सुबह से लेकर शाम तक भीख मांगना ही। वाई? क्योंकि इसमें क्या मेहनत नहीं है। क्या मेहनत है? खाना भी कोई देगा, पैसा भी कोई देगा, पानी भी कोई देगा, सब कुछ फ्री सप्लाई। बिब्लिकल सिस्टम यह नहीं है। बिब्लिकल सिस्टम में क्या करना है? अपने खून पसीना करके क्या करना चाहिए? कमाना चाहिए। वो है परमेश्वर आदम को बोले, you will live with your sweat. तुम्हारे खून पसीने से तुम क्या करोगे? जियोगे। सॉरी, खून से नहीं, पसीनों से तुम जियोगे। इसीलिए इसराइलियों का रिवाज क्या था जानते हो ना? जो विधवा लोग, अनाथ लोग, जिनका कोई सहारा नहीं, उन लोगों के लिए सहायक मंद रीति से इसराइली लोग क्या करते थे? सहायता देते थे। कैसे? अगर वो कुछ खेत में धान वान लगाते हैं, सोच लो गेहूं वेहूं कुछ लगाते हैं, काटते जब ते कब काट, जब काट के जाते हैं बीच बीच में छोड़ देते हैं। वही चीज को कौन उठाने के लिए गया था? रूत। क्यों? उनका कोई है ही नहीं था, वो लोग विधवा थे। There was no one to help them. कोई उनको ऐसा नहीं था कोई सहायक मंद वाले। इसीलिए उसने कौ-, कौन, उसका नाम क्या है? ओह, नायोमी। नायोमी क्यों प्लान की बेतलेहम वापस चल जाते हैं? क्योंकि उसको मालूम था कि विध-, विधवाओं को और क्या अनर्थों को, गरीबों को, जिसको सहायक नहीं है, जि-, बे-, बेसहारों को इसराइली लोगों का व्यवस्था में लिखा गया कि उनको क्या करना चाहिए, सबको ही सहायता देना जरूरी है। मगर कलीसिया आज उस चीज को भूल चुकी है। We as a cr-, we as a church forgot the, the law which was given to, to, to the people. लोगों को दिया जाने वाला हिस्सा हम भूल चुके हैं। इसलिए हमें भाईचारा दिखाना जरूरी है। If you are a real brother having fellowship in the church, you can stop the organization called beggary. भिखारीपन को कलीसिया स्टॉप कर सकती है। हेलो, समझ रहे हो मेरी बात? इसलिए प्रेरितों का किताब तीसरी अध्याय में क्या हुआ? यीशु को मिलते ही उसने क्या कर दिया? ऑर्गेनाइजेशन छोड़ दिया, बेगिंग एसोसिएशन छोड़ दिया। क्या करना शुरू किया? परमेश्वर के वचन शुरू करना, पढ़ना सुनना, जानना शुरू कर, शुरू कर दिया। इसलिए उसकी ग्यारहवीं वचन में कहा गया है, देखो क्यों लोगों तुम आश्चर्य बन रहे हो, why you are being getting amazed. उसकी बारहवीं, ग्यारह बारह वचन थोड़ा देखो। हाँ। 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 देखा ना, परमेश्वर के सामर्थ्य इसको क्या कर दिया? चलने फिरने में योग्य बना दिया। It's an act of the power of God. परमेश्वर के शक्ति के द्वारा ये हुआ। इस चीजों के बारे में वर्णन करते हुए कौन? पतरस और यूहन्ना परमेश्वर के वचन से घोषणा करना शुरू किए और बोलना शुरू। हम जो वचन पढ़े वो याद है ना, बी-, तीन का बाईसवां वचन। मूसा क्या कहता है? मूसा ये कहता है कि तुम्हारे भाइयों के, तुम्हारे बीचों में से ही एक, अ, तुम्हारे भाइयों के बीच में से ही एक भविष्यद्वक्ता निकलेगा। कौन? वो यीशु मसीह। कौन निकलेगा? यीशु मसीह। तो ये जे लोग, जो, जो लोग यहाँ पे थे वो लोग यीशु मसीह को विश्वास नहीं करते थे, यहूदी लोग थे। तो वो लोग के सामने बोल रहे हैं कि तुम्हारा भक्त नहीं तो तुम्हारा भाई जो यीशु मसीह है, उसकी सामर्थ्य और शक्ति इस व्यक्ति को चंगा किया बोलने से वो लोग पीटने के लिए नहीं आएँगे। क्यों नहीं आएँगे? आएँगे क्यों आएँगे जानते हो? क्योंकि वो लोग यीशु मसीह को विश्वास नहीं करते। वो लोग क्या सोचते हैं ना, यीशु मसीह का जन्म, the birth of jesus Christ, उनको एक कंफ्यूजन था। They had a confusion. मंगनी के समय कैसा बच्चा पैदा हो गया, तो उसके, उस चीज के ऊपर ये लोग कुछ नहीं कर पाए। उसका एक ड-, उसका एक क्या है असर। और ये सेवकाई करके बहुत लोगों को चंगा कर रहा है। कौन? Illegal man, illegal, illegally born.
लीगली बॉन्ड कैसे होते हैं? एक माँ, एक मम्मी, एक, एक हस्बैंड वाइफ शादी करके बच्चे पैदा, वो लीगल सन है। इलीगल मतलब क्या है? बिना शादी किए रिश्ता करने से इलीगल। तो यीशु मसीह इलीगल, इलीगल के समान वो लोग सोचते थे, यहूदियाँ सोचते थे ये इलीगल बर्थ है। और इलीगल एक आदमी क्या हो गया, वो उस देश का बड़ा व्यक्ति बन गया, सुसमाचार कर रहा है, बहुत लोगों को चंगा कर रहा है, मरे हुए लोगों को जी उठा रहा है, वचन बोल रहा है, परमेश्वर के बारे में बोल रहा है, परमेश्वर का व्यवस्था के विरुद्ध में काम कर रहा है, तो लोग विरुद्ध नहीं आएंगे। हाँ, इसलिए वो एक थी इनके मन के अंदर। दूसरा क्या हुआ जानते ना, ये लंगड़ा व्यक्ति से जो इनको प्रॉफिट मिला था, मिलता था, मुनाफा मिलता था, वो मुनाफा भी बंद हो गया, तो आश्चर्य नहीं होंगे। इसके बाद देख सकते हैं ये लोग को क्या कर दिया, जेल में डाल दिए। They arrested him and put him in jail. क्या सिस्टम है यार। इसलिए यहां पे बताया गया अनुभव, वो ये, ये पतरस कहता क्या जानते हो ना, मूसा को देखो, मूसा की मुंह से ही बोला गया एक वचन है, क्या तुम्हारे बीच में से ही एक भाई क्या होगा, जन्म होगा, वो तुम्हें क्या करा, उद्धार ही देगा। लिसन टू हिम, उसका सुनो। किसका? यीशु मसीह जो हमारे भाई हैं। हेलो, जब यीशु मसीह हमारे भाई हैं, यहूदी भी मेरे भाई हैं। वही चीज पतरस क्या कर रहा है, यहूदियों को सिखा रहा है, treat everyone as your brothers, सबको भाई के समान ट्रीट करो यार। वो मूसा कहा है, तुम्हारा गुरु कहता है। Why don't you understand that? क्यों तुम ये समझ नहीं रहे हो? क्योंकि ये लोग यीशु मसीह को कम विश्वास करते थे, किसको ज्यादा विश्वास करते थे? मूसा को और मूसा की व्यवस्था को। हाँ या ना? यही वचन ड्यूटेरोनॉमी, ड्यूटेरोनॉमी चैप्टर 18 वर्स 15 से पढ़ते हैं तो वहीं पे लिखा गया है। ड्यूटेरोनॉमी चैप्टर 18 वर्स 15, 18 अध्याय का 15वां वचन से देखेंगे तो उधर भी यही सेम चीज लिखा है। हाँ देखो ना, मूसा कब बोल रहा है? पहले, कितने सालों से पहले, नहीं तो मिलाप वाली तंबू के बनाने के बाद लेवियों की आराधना की शैली शुरुआत होने पर बोला गया, तब इनको आराधना व्यवस्थाओं में बदलाव आना शुरू किए। लोग क्या करना शुरू किए, मंत्र तंत्र पूजा वेदी ऐसे सब करना शुरू किए। तब सच्चाई की चीज बताने के लिए मूसा बोल रहे हैं, क्या तुम्हारे बीचों से ही एक भाई जन्म होगा, तुम उसकी सुनो। कौन वो भाई? वो यीशु मसीह है। मूसा व्यक्ति रीति से बोलते वक्त भी इस्राएली लोग, यहूदी लोग उस यीशु मसीह को पहचान नहीं पा रहे थे, एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे। हेलो, यीशु मसीह को भाई के समान क्या नहीं कर पा रहे थे, एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे। आज भी कलीसिया के अंदर ये ट्रेंड है। क्या ट्रेंड है कि एक जाति में कम, पैसों में कम, ऐसा एक आदमी church के अंदर आ गया तो क्या होगा? Do they treat them as a brother? एक भाई के समान उसको एक्सेप्ट करेंगे क्या? मैं केरल में था, जब था एक church में देखा, एक church में एक बाबा जी, क्या बोलते हैं, भीख मांगकर घूमने वाले एक बाबा जी, क्या बोलते हैं, रेड कलर की ड्रेस पहनकर, उनको ऐसा लगा church के अंदर आके बैठे, समझे? वो church केरल के एक बड़ा church है, चंद 200-300 विश्वासी आते हैं उसका church में। ये सन्यासी आते वक्त क्या हुआ जानते ना, तुरंत उस कलीसिया के एक सदस्य उसको क्या किया, हाथ मिल, माने, अ, मैसेज के टाइम में घुसा है, तुरंत ये विश्वासी उठे और उसको क्या किए, जिस कुर्सी में वो बैठे थे वो कुर्सी उसको दिलवा दिए, बिठा दिए, और ये वो व्यक्ति जाकर नीचे बैठ गया। कौन? वो विश्वासी। और उस, उस church में एक, एक, एक क्राइटेरिया था, जानते हो ना, वहां का church खत्म होने के बाद सब मिलके खाना खाएंगे। तो ये आदमी को आके बैठाते वक्त ही उसका मन थोड़ा तसल्ली लगा, वाओ they are accepting me, ये लोग मुझे एक्सेप्ट कर रहे हैं। फिर prayer खत्म होने के बाद सब आए, हाथ दिए, मिले, बात किए, सब किए, और विश्व ये जो, जो भाई इसको बिठाए थे वही भाई खाना लेके आकर उनको खाना दिए, वो खाना खाए। खाना खाने के बाद सब कुछ होने के बाद जब वापस जा रहे थे तब बोले, मैंने इतने कलीसिया हैं घुमा है, मगर इस तरीके से भाईचारा कहीं मैंने देखा नहीं। हेलो, वही कलीसिया में और एक क्या बोलते हैं, अ, अ, दूसरे डिनोमिनेशन के, क्या बोलते हैं, अ, वो डिनोमिनेशन, डिनोमिनेशन का नाम मैं भूल गया, हाँ, आई मीन वो, अम, याजकों का वस्त्र पहनकर आने वाली एक कलीसिया है, I don't know their name. नहीं नहीं नहीं, आ, टोपी वोपी सब पहनते हैं, वो केरल में प्रसिद्ध है। तो वैसा एक पादरी साहब भी church के अंदर आए, उनको भी सेम ट्रीट किए, the same way they treated, जैसे वो संन्यासी को ट्रीट किया सेम वे। मुझे बहुत खुशी लगा वो देखते वक्त। तो मेरी बोलने के मतलब इस्राएली लोग लोगों को अपने भाई के हिसाब से क्या नहीं करता, एक्सेप्ट नहीं करता, ट्रीट नहीं कर पा रहे थे। That's the problem even in the church. कलीसिया में भी वही प्रॉब्लम है। उनका माइंड, उनका व्यक्तित्व दूसरे व्यक्ति को एक भाई के समान एक्सेप्ट नहीं करने वाली एक, वो सैटनिक है, वो सैटनिज्म है। हेलो, सैटनिज्म को दूर करने के लिए jesus of Nazareth is here. सातानित्व को तोड़ने के लिए यीशु नासरी के यीशु आज भी उपस्थित है। That's the reason I say you, इसीलिए मैं तुमसे कहता हूं, be a member of a church, कलीसिया के एक सदस्य बनो, भाईचारा दिखाओ। भाईचारा दिखाते ही क्या होता है, शैतानिक औजारों को, शैतानिक तंत्रों को, शैतानिक शक्तियों को भाईचारे के द्वारा तोड़ सकते हो। That's the thing पतरस और यूहन्ना हमें सिखा रहे हैं। वो क्या बोले, हमारे पास सोना चांदी नहीं है, we have only jesus. हमें सामर्थ्य वाला यीशु है, हमारे हाथ में केवल नजरी के यीशु ही है। I can give give it, give that person to you. मैं उस यीशु को मैं तुम्हें दे सकता हूं। उसके द्वारा क्या हुआ, एक देश का शैतानिक शक्तियों के ऊपर यीशु मसीह का कर्तृत्व का अधिकार दो व्यक्तियां क्या कर, कर सके, दो नहीं तीन व्यक्तियां स्थापन कर सके, एक पतरस, दूसरा यूहन्ना, तीसरा ये भिखारी। सॉरी भिखारी, अब तो भिखारी नहीं, अब चंगा व्यक्ति बोल सकते हैं, पहले भिखारी। ये तीनों व्यक्ति क्या कर दिए, एक देश को पूरा हिला डाले। हाउ? भाईचारा दिखा के। इसलिए मूसा के व्यवस्था से ये लोग बता रहे हैं, क्या मूसा के व्यवस्था में ही लिखा गया है कि तुम्हारे बीचों से एक भाई निकलेगा, वो भविष्यवक्ता बनेगा, believe him, receive him, accept him. ये बोलने पर इनको क्या हो गया, गुस्सा आ गया, तुरंत इनको क्या कर दिया, पीट कर अरेस्ट करके ले गए। हेलो, क्यों कलीसिया के विरुद्ध लोग खड़े होते हैं? क्योंकि सबको भाई मानना उनसे पसंद नहीं है। हाँ या ना?
इसलिए परमेश्वर चाहते हैं हमें परमेश्वर कलीसिया के सदस्य बनाए। क्यों? भाईचारा दिखाने के लिए, show the real brotherhood. Hallelujah. वो है असल की भाईचारा। ऐसे अगर भाईचारा दिखाना शुरू करेंगे तो कितना, कितने कितने अधिक तरीके से सुसमाचार की वेगता दुनिया की छोर तक ले सकते हैं। हमारे देश के बापूजी मोहनदास करमचंद गांधी, वो अपने बारिस्टरी की पढ़ाई के लिए कहाँ गए? इंग्लैंड गए। इंग्लैंड में जाते वक्त उनको तो वहां पे तो मंदिर की दिखाई नहीं दी, तो इसने मंदिर के बदले कहाँ गया? church के अंदर गया। ओके, मेरे को तो मंदिर जाना है, मंदिर के बदले कहा church जाने से एक ही चीज़ है बोलकर ये church के गया। church में जाते वक्त वो ले, वो उसने देखी वाली चीज़ के जो बाइबल सिखाती है उसके तत्व वो उस कलीसिया के अंदर है ही नहीं। church में गया तो वहां पे बोर्ड लगा है, church फॉर द वाइट्स, गोरों की कलीसिया। दूसरा church में church फॉर द ब्लैक। क्या ट्रीटमेंट है ये? What's the treatment? इसलिए ये <clears throat> इतना उसको परमेश्वर का वचन इन्फ्लुएंस किया, क्योंकि वो इंग्लैंड में जीवन यापन कर रहे थे, बारिस्टरी पढ़ाई कर रहे थे, उनके दोस्त लोग सबके सब 70% विश्वासी लोग थे। They gave him the Bible, उसको बाइबल दिए, वो बाइबल पढ़ना शुरू किया और रेगुलर कलीसिया जाना शुरू किया। मगर कलीसिया के अंदर क्या नहीं देख पा रहा, वो भाईचारा देख नहीं पाया। क्या हुआ उससे? वो यीशु को विश्वास किया मगर ग्रहण किया नहीं, मनु उद्धारी पाया नहीं। कौन? मोहनदास करमचंद गांधी। बाइबल के अंदर की व्यवस्थाओं को उसने क्या किया? अपने शासन में उपयोग किया, मगर यीशु मसीह को क्या किया नहीं, पूरी तरीके से विश्वास नहीं किया। थिंक ऑफ इट, अगर यीशु मसीह को पूरी तरीके से मोहनदास करमचंद गांधी विश्वास कर लेता, उद्धारी पाया हुआ होता, तो आज इंडिया का मसीह के झुंड कैसे होते, कलीसियाएं कैसी होती? A greater population could have adapted the reality of Jesus. यीशु मसीह की सच्चाई को एक बड़ी सी झुंड परमेश्वर की सच्चाई को जान सकते थे, मगर क्यों ना जान पाए? Because the church could not show the brotherhoodness. भाईचारा कलीसिया दिखा नहीं पाई। इसलिए मोहनदास करमचंद गांधी की लाइफ एक्सपीरियंस में बताया गया, उसको क्या कर दिए, ट्रेन में से लात मार दिए। They kicked him off from, from the train. उसको क्या कर दिए, थप्पड़ मारे। They treated him very bad.
Even being in a Christian world, एक christian देश में रहकर भी उसका ट्रीटमेंट थोड़ा देखो, how did they treat him. इसीलिए मोहनदास करमचंद गांधी की बातें ऐसे है कि मैंने बाइबल में यीशु को देखा, मगर यीशु को मैं लोगों में दिखा देखता नहीं हूं, क्रिश्चियनियों में मैं देखता नहीं, मसीहों में मैं यीशु को देख नहीं पा रहा हूं। I can't see jesus in the people. वो एक हिस्सा उसे क्या कर दिया, अविश्वासी की दायरा में लेकर रख दिया। It's the failure of the church. कलीसिया की फेल्यूर है। हेलो, समझ रहे हो मेरी बात? रियलिटी में आओ, start focusing being a brother of a church. कलीसिया की भाईचारा दिखाओ। तुम्हें परमेश्वर कलीसिया के सदस्य इसीलिए बनाए ताकि तुम भाईचारा दिखा सको और एक झुंड को, एक समूह को क्या कर सको, परमेश्वर के करीब ला सको। वो भिखारी है तो भिखारी, अधिकारी हो तो अधिकारी, यहूदी हो तो यहूदी, इसराइली हो तो इसराइली, जो कोई धर्म मत के कोई भी हो, give them Jesus, show them what is brotherhood. भाईचारा क्या है दिखाओ। ये चीज को पतरस और यूहन्ना क्या किए, यहूदियों के सामने पेश किए, मगर उन्होंने क्या किया, एक्सेप्ट नहीं किया। They were not ready to accept everyone as their brother. सबको अपने भाई के समान एक्सेप्ट करना यहूदियों के लिए बहुत मुश्किल है। क्यों जानते हो ना, यहूदियों का एक व्यवस्था है, एक यहूदी दूसरे यहूदी के साथ मिल सकता है, मगर एक यहूदी एक अन्य जाति के साथ कभी मिलेगा नहीं। उनका ट्रेंड ऐसा था कि यहूदियां, यहूदी लोग जहां पे रहते हैं, अन्य जाति उनसे बहुत दूर। इस तरीके से उनका मन क्या हो गया, अलग हो गया। मगर परमेश्वर के वचन में ऐसा नहीं कहा गया। परमेश्वर के वचन में कहा गया है कि ईश्वर, परमेश्वर के दास नहीं तो यहूदी लोग अन्य जातियों के औरतों के साथ शादी नहीं करना, उतना बोला। मगर ये लोग क्या बोलना शुरू किए, उनके साथ कोई रिश्ता भी नहीं रखना। इस तरीके से वो लोग क्या करना शुरू किए, हाँ, सोचना शुरू किए। फॉल्स गलती किसकी है, उनकी सोच की है। इसलिए परमेश्वर उनको क्या किए, अन्य जातियों के राजाओं के हाथ में इसराइलियों को क्या कर दिया, कैदी बना दिए। नेबूकदनेस्सर ने उनको लूट दिया, बेलशस्सर ने उनको लूट लिया, और बहुत सारे अन्य जाति के राजा फरो ने उनको लूट लिया। क्यों? They could not show the brotherhood, भाईचारा ना दिखाने के कारण।
और एक और चीज है, वो परमेश्वर की इच्छा भी है, मकसद भी है, वो दूसरी बात है। उसके साथ ये लोग अपने मनमर्जी भाईचारों को तोड़ रहे थे। अब इब्राहियों का किताब सातवीं अध्याय उसकी पांचवीं वचन, the book of Hebrew chapter seven verse five. यहां पे ये च-, ये, यहां पे एक प्रॉब्लम थी क्या दसमांश के विषय? क्यों हम अपने भाइयों के हाथ से ही दसमांश लेना चाहिए? ये एक क्वेश्चन है। एक और बार पांचवा वचन पढ़ते हैं। हम्म, हाँ, वो एक कंफ्यूजन था इनको, क्यों हम अपने भाइयों के हाथ से दसमांश ले, क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि लेन देन की चीजें भाइयों के बीच में अगर अच्छी तरीके से होता है तो वो चीज दूसरों को भी हम दिखा सकते हैं। समझे नहीं? Giving and receiving if it is been taught inside the church, कलीसिया के अंदर लेन देन की चीजें सिखाई जाने पर, अगर कलीसिया के अंदर लेन देन अच्छी तरीके से है तो इस भाईचारों को तू दुनिया को भी दे सकता है। समझे नहीं? कलीसिया के अंदर क्या भेंट देना, दान देना, वो चीज को तू हिस्से के तरीके से कर सकता है, तो कलीसिया के बाहर भी वही चीज को तू कर सकता है। You can do it even outside the church. लोग क्यों क्वेश्चन करते हैं लेन देन के विषय में, दान देने के विषय में, भेंट देने के विषय में, दसवांश देने के विषय में क्यों क्वेश्चनिंग करते हैं? क्योंकि उनके अंदर इनसिक्योरिटी फील है कि मैं क्यों अपने भाई को दूं, why should I give it to my brother. वो भी यीशु मसीह के नाम में उद्धारी पाया है, मैं भी यीशु मसीह के नाम में उद्धारी पाया हूं, मैं भी उस कलीसिया का सदस्य हूं, मैं भी इस कलीसिया का सदस्य हूं, मैं भी स्वर्ग जाने के लिए तैयार हूं, वो भी स्वर्ग जाने के लिए तैयार है। उसके अंदर भी अभिषेक है, मेरे अंदर भी अभिषेक है। मैं why should I give him money.
क्यों मैं उसको पैसा देने की जरूरत? हेलो, जो कुछ भी तुम अपने भाई के लिए कर रहे हो, you are not doing it for him, तुम उसके लिए नहीं कर रहे, तुम क्या किसके लिए? तुम्हें ना दिखाई देने वाला परमेश्वर के लिए कर रहे हो। You are doing it for the Lord whom you did not see. अरे देखने वाले भाई को तू सहायता ना करके, देखने वाली भाई को तू पसंद ना करके, देखने दिखाई देने वाले भाई को तू ना दे के लेके, तू क्या ना देखने वाली परमेश्वर की महिमा करेगा? हेलो, यह इब्राहियां लिखने के कारण क्या जानते ना, कलीसिया के अंदर ऐसे थे, ऐसे तत्व आना शुरू किया। इसीलिए उसकी सातवीं अध्याय पूरा अगर पढ़ सकते हैं तो देख सकते हैं मलकीसदेक के बारे में, मलकीसदेक और अब्राहम के बीच की जो fellowship, भाईचारा, सहवास, उन चीजों के, उन चीजों के बारे में व्यक्त रीति से बताया गया। क्यों? अब्राहम मलकीसदेक को जानता था क्या? No, he did not know him. मगर जब दो भाइयां मिले, उनके अंदर आराधना आई, उनके अंदर मिलाव आई, उनके अंदर क्या आई? प्रभु भोज। वो लोग परमेश्वर की आराधना करना शुरू किए। उनका आराधना इतना अच्छी तरीके से गया कि वो लोग आपस में सोचना भी शुरू किए, why can't I treat him as my brother, मेरे भाई के समान मैं क्यों इसे ट्रीट नहीं करूं? I should give my tithes to him. Abraham सोचा, अरे युद्ध को जाने वाला अब्राहम के हाथ में पैसा कहां पे, कहां से लेके गया? हेलो, युद्ध को जाने वाला अब्राहम के हाथ में पैसा कैसा था? वो पैसा के लिए गया या युद्ध के लिए गया? बहुत सारे लोगों का विवरण यह है कि अब्राहम वो युद्ध के लिए गया था ना, वहां से चोरी करके लेके आया, नहीं तो वहां से जीत के हासिल लेके। नो, बाइबल कहता है कि वहां से कुछ भी लिया नहीं, चप्पल की रस्सी भी नहीं लिया। क्यों? उसने बोला अगर मैं उनसे कुछ लेता हूं तो वो लोग कल बोलेंगे कि उन्हीं लोगों ने मुझे क्या किया, धनी किया, मुझे धनी किया वो लोग नहीं, मेरा परमेश्वर है। उस चीज के बारे में व्यक्तता जब आया तब उसने मलकीसदेक से मिला। मलकीसदेक से मिलने से मिलने पर उसने आराधना सीखी। आराधना सीखने पर क्या हुआ? परमेश्वर को लेन देन के बारे में उसको क्या आएगा, एक रेवलेशन मिला। He received a revelation of giving and taking.
He got a revelation of being in a brotherhood love. भाईचारा के मिलाव में क्या है उस चीज को वो परख जान सका। What is fellowship, he could identify. सहवास क्या है वो वो पहचान सका। परमेश्वर का प्रभु भोज क्या है, what's the Lord supper, he could realize that. Hello, फिर क्यों कलीसिया के सदस्यों के अंदर ऐसी एक सोच है कि मैं क्यों वो पैसा दूं, मैं क्यों कलीसिया को सहायता करूं, मैं क्यों pastor जी को दसम भाग दूं, भेंट दूं, क्यों? You have to give it. अगर तेरे को परमेश्वर के रेवलेशन है, give it. If you don't have the revelation of God, परमेश्वर के रेवलेशन तेरी अंदर नहीं है तो दूर मत दे, डोंट गिव। तेरे देने से ही कुछ होगा, ये ऐसे कुछ नहीं है, तू नहीं देने से भी चलेगा। Start receiving the revelation of God. परमेश्वर के रेवलेशन जानना शुरू करो। Start knowing what is a real revelation of God. परमेश्वर की सच्चाई की रेवलेशन क्या है पहचानो। अब्राहम पहचाना, इसीलिए युद्ध में जाने वाला व्यक्ति युद्ध से वापस आते ही क्या किया? पैसा दिया। कैसे दिया? हेलो, ये युद्ध को पैसा लेके गया था क्या? लेके गया था नहीं, कैसे बोल सकते हो? ये लोग कितने आदमी गए थे? 318 आदमी, हाँ या ना? अच्छा, युद्ध कितना दिन चलेगा? हाँ? एक महीना दो महीने नहीं, कितने दिनों तक चलेगी? सोचो, युद्ध करने के लिए जाना है। फॉर एग्जाम्पल, अब उड़ीसा से महाराष्ट्र का युद्ध होना है, सोचो फॉर एग्जाम्पल, इतना दूरी तो रहेगा ना। तो उड़ीसा से नाग, अ, ना, महाराष्ट्र तक जाने के लिए कितनी दूरी? उन दिनों में कैसे चल के जाते थे लोग? दौड़ के जाते थे, चल के जाते थे, पैदल, नहीं तो गधों के ऊपर, नहीं तो घोड़ों के ऊपर। हाँ, कितना दिन लगेगा? तो इनको क्या मालूम कितना दिन तक की युद्ध रहेगा। अब ये लोग कितने जन जा रहे हैं? 318 लोग। वो लोग कौन है? वो लोग युद्ध करने वाले 318। तो ये लोग क्या खाएँगे? तो खाना कौन बनाएगा? यही लोग बनाएँगे। बोले नहीं, कुछ बोले नहीं।
318 लोगों के लिए खाना बनाना है तो कितने लोग लेके जाना, कितने लोग जाना पड़ेगा? ज्यादा मतलब 318 लोगों के लिए कितना कुक, कम से कम एक 10 15 20, कटिंग वटिंग के लिए, धोना वोने के लिए, पानी लाने के लिए, सबके लिए, ठीक है, 15 50 ले लो, 25 50 ले लो, 50 आदमी, ओके, और सामान औजार सब कुछ लेने के लिए और एक 50, गाड़ी वाड़ी चलाने के लिए और एक 50, तो 318 लोगों के लिए कितना लोग गए होंगे सोचो, और ब-, ज-, डबल लोग लगे गए होंगे। और ये लोग को तंबू बनाना है, उनके लिए काम करने के लिए लोग, तो कितना बड़ा एक समूह लेकर जाने से ही, मगर उधर लिखा है 318 ट्रेन्ड मैन, बाकी लोग भी थे। तो ये लोग युद्ध को जाते थे तो बहुत पैसा लेकर, क्योंकि खर्चा की चीज है, खाना वाना खरीदना है कि नहीं, चीजें वीजें लेना है कि नहीं, हाथ में पैसा, तो पैसा लेकर जा रहा है तो उन जमानों में चोरों की, डकैतों की क्या है, एरिया है, हाँ या ना। एक राज्य दूसरे राज्य के विरुद्ध में युद्ध में जाता है तो कितना मुश्किल है, सोच के देखो, कितना प्लानिंग, कितना तैयारी के साथ निकला होगा कौन, अब्राहम। इसीलिए उधर गया, जीता, वापस आ गया। उस समय में उसके हाथों में क्या था, पैसा था। कितना पैसा था, एक साल का पूरा जितना अमानत था उससे भी डबल था। इसलिए उसने क्या किया, मलकीसेदेक को जो देना था उसकी रेवलेशन आराधना में उसको मिल गई, परमेश्वर के संगति में मिल गई। इसलिए मैं बोलना चाहता हूं, तू संगति में आ रहा है और तेरे को संगति में परमेश्वर की रेवलेशन नहीं मिल रही है, don't give anything to the Lord. मैं बाई फोर्स में दे रहा हूं बोल की जो चिंता है वो चिंता को बंद कर दो आज ही। परमेश्वर को बाई फोर्स देना नहीं, give it with your free will, स्वच्छ मन के साथ देना शुरू कर दे, वो है भाईचारा। इसीलिए मलाकी के पुस्तक में लिखा है, तुम दसमांश देकर सीखो। क्यों? वो भाईचारा का हिस्सा है, वही परमेश्वर हमें सिखा रहे हैं। इसलिए आज कलीसिया के सन्निधि, आज परमेश्वर के संगति में एक बार समर्पण करते हैं, प्रार्थना करके आज हमारी संगति को बंद करते हैं। बोलते हैं परमेश्वर हम भाईचारा दिखाकर बहुत आत्माओं को लाभ करेंगे, हम भाईचारा दिखाकर हम आराधना को सीखेंगे, हम भाईचारा को दिखाकर लोगों को ट्रीट करेंगे, ग्रीटिंग्स देंगे, उनको welcome करेंगे कलीसिया के अंदर आने के लिए। समर्पण करते हैं, प्रार्थना करते हैं। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, आज सुबह के समय तेरी वचनों के हिसाब से हमने सीखा भाईचारा क्या है, how to show the real brotherhood in our community, in, in within our countryman.
इस तरीके से हम सेवकाई करने के लिए, अनेक आत्माओं को लाभ करने के लिए, अनेक शैतानिक शक्तियों के ऊपर प्रभुत्व करने के लिए हमें सिखाइए बोलकर प्रार्थना करता हूं परमेश्वर। आज की वचन हमारे जीवन में गुरुत्व रीति से, श्रेष्ठ रीति से काम करने के लिए सहायता दीजिए। आदर और महिमा सब कुछ आपके हाथ में हम सौंपते हैं, यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन।